हलो और वेलकम फ्रेंड्स, नेगेटिव स्टॉक के बारे में हम पहले ही पढ़ चुके हैं, लेकिन आज की ये विडियो एक्सेप्शन रिपोर्ट को ले करके हैं, एक्सेप्शन रिपोर्ट क्या होता है, क्यों ये दिया होता है टेली प्राइम में, आज इसे की बात करेंग तो इसी को यहाँ पर पार्टी अकाउंट नेम में डाल देता हूँ, एंटरपेस करता हूँ, यहाँ पर आ जाओंगा, ठीक है, एंटरपेस करेंगे, एंटरपेस करेंगे, और यहाँ पर आ जाएंगे, अब यहाँ सेल्स अकाउंट का लेजर आ जाएगा, तो यहाँ पर क यह ले लेते हैं, तो यह अभी ठीक है, इसी को ले लेते हैं, यहाँ पर quantity डाल देंगे, like हम यहाँ पर 200 quantity डालेंगे, अबिलेबल कम है, लेकिन हम 200 quantity डालेंगे, तो यह बता रहा है, कि 133 आइटम आपका minus में जा रहा है, ठीक है, तो अभी यह entry हम pass कर देंगे, ऐसे ही, एक स से कुछ और भी ले लेते हैं लाइक क्रेडिटर डेटर पार्टी यही रहेगी एंटरपेस करता हूँ और भी कोई डेटर पार्टी हो तो आप उस वहां पर भी जा करके आप देख सकते हैं और इसको लेकर के फिर यहां सेल्स अकाउंट कर देंगे और अब कोई और स्टॉक हम ले लेते हैं लाइक यहां पर देख सकते हैं पाइथन की साथ बुक एविलेबल है ठीक है और साथ बुक के जगा हम क्या करते हैं साथ बुक के जगा यहां पर हम दस बुक बेच देते हैं तो यहां पर देखिए तीन बुक माइनस में आ रहा है और इसकी कीमत जो भी enterprise करता हूँ और इसे भी मैं करा लेता हूँ accept ठीक है इसी तरह से एक दो entry और पास करते हैं sales voucher में ही तो यहाँ पर फिर आता हूँ आलग एक data party बनाते हैं मैं यहाँ पर बनाता हूँ लक्ष्मी दी कर देता हूँ यानि data enterprise करता हूँ यह जाएगा sundry data में है तो यहाँ से sundry data आपको choose कर लेना है यहाँ पर चीक है एंटरफेस करते हूँ इसे accept करा लिजिया यह accept हो गया control प्रेस कर दीजिये यहाँ पर control प्रेस कर दीजिये और अब यहाँ sales account का जाएगा अब यहाँ पर क्या करता हो कुछ और stock item लेते हैं लाइक बाम हो चुका है debt all ले लेते हैं debt all का साबून तो इसे भी हम बेच देते हैं और यहाँ पर quantity कितनी है जो भी quantity है हम 200 item बेच देते हैं माल लिए तो यहाँ पर जैसे ही 200 item बेचने जाएंगे तो यहाँ पर कह रहा है minus 144 item यानि कि 144 stock negative में जा रहा है एंटरफेस करते हैं फिर भी बेच देते हैं कोई दिकत नहीं है 45 रुपे का एक साबून है एंटरफेस करके और इसे करा लेते हैं accept ठीक है तो यह करा लिए accept हमने अब बाहर आ जाता हूँ बाहर आने के बाद अब माल लिजे कि आपको यह पता करना है कि आपका कौन-कौन सा item negative में है तो कैसे पता चलेगा अभी आपको यह चीज नहीं पता चलेगी इसके लिए आपको जाना पड़ेगा stock summary में तो यह देख सकते है stock summary as press कर दीजे आ जाएंगे stock summary में अब देखे यहाँ पर यह देख सकते हैं जो जो चीज़े minus में है वो यहाँ पर minus लग कि आया हूँ है minus 90 पीस ठीक है minus 30 लेकिन यहाँ पर जो plus में है वो भी stock item हमेशो हो रहा है यहाँ पर देख सकते है cross in है या फिर headphone वगरा है तो यह plus में है इसमें कोई minus में नहीं है तो इसमें देखने में थोड़ी problem होगी जब stock item की संख्या जादा होगी तो वहाँ पर आपको problem आएगी ठीक है तो अब यहाँ से बाहर आ जाता हूँ और उसी की बात कर लेते हैं जो कल हम बात कर रहे थे exception report की तो exception report क्यों use होता है आईए मैं दिखाता हूँ आज हम एक ही topic पे चर्चा करेंगे उसमें बहुत सारी चीजे हैं लेकिन सिर्फ आज हम एक topic पे चर्चा करेंगे तो यहाँ पर display पे आ जाते हैं और यहाँ से नीचे आपको दिखाई पड़ेगा exception report तो यह देख लिजे यही है वो exception report य फिलाल अभी आते है negative stock पर आज का यह topic negative stock को लेकर के हैं तो n प्रेस कर दीजिए keyboard से अब आपको खाली वही stock item नजर आएगा जो जो minus में है यानि कि जो जो आपने minus में है उठा कर के बेच दिया जैसे आशिरवाद आटा है तो 110 kilo minus में है और आपने उठा कर इसको बेच दि है तो वो भी minus में हो फिर data all की बात करें तो 144 item minus में है Python की book की बात करें तो 3 item minus में है और 133 item minus में है 7 also ठीक है तो इस तरीके से आप negative की जानकारी exception report से प्राप्त कर सकते हैं बहुत ही आसान है इसके अलावा lasers भी देख सकते हैं तो lasers के लिए अलग से एक वीडियो बनाऊगा